नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज हम बात करने वाले हैं फुटवेयर इंडस्ट्री के दो जाने माने stocks बाटा इंडिया और रिलैक्सो फुटवेयर्स के बारे में। भारी तेजी इन stocks में हमें फिलहाल देखने को मिल रही है। बहुत ही अच्छा मोमेंट स्टॉक ने पिछले कुछ हफ्तों में दिखाया है, लेकिन जब स्टॉक में तेजी बनी हुई होती है तो Resistance को कभी भूलना नहीं चाहिए। चार्ट्स पर हमें तगड़ा Resistance दिखाई दे रहा है, कौन सा Resistance है और ऐसी सिचुएशन में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए उसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। सबसे पहले बाटा इंडिया के बारे में बात कर लेते हैं। एक मिड कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 20,000 करोड़ के आसपास है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 1610 रुपीस, जो कि हमें फ्लैट दिखाई दिया है। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो एक हफ्ते में स्टॉक 2% ऊपर दिखाई दिया। एक महीने के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे शानदार रिटर्न्स है, 18% के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई देते हैं। वन ईयर के बारे में बात करें तो अभी भी 5% के करेक्शन पे अवेलेबल है। फाइव ईयर्स के बारे में बात करें तो लॉन्ग टर्म में शानदार मल्टी बैगर रिटर्न्स हैं, 235% के पॉजिटिव रिटर्न्स हमें दिखाई देते हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 62.77 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 84.88 है। प्राइस टू बुक रेशियो 10.9 है, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक 3.48 दिखाई देता है। डिविडेंड यील्ड के बारे में बात करें तो 0.24% का डिविडेंड है, जबकि सेक्टर का डिविडेंड हमें 0.81% दिखाई देता है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो काफी अच्छा फाइनेंशियल ट्रेंड हमें दिखाई दे रहा है। कंपनी हमें ग्रो होती हुई नजर आती है। 2017 में 2.59 थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू बढ़कर 2020 में 3.12 थाउजेंड करोड़ का हो चुका है। और प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो ये भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। 0.15 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट था जो कि डबल से भी ज्यादा हो चुका है और 2020 में बढ़कर हो चुका है 0.32 थाउजेंड करोड़। तब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मार्केट क्रैश के समय थाउजेंड रुपीज़ का level as a strong support हमें दिखाई दिया और उसके बाद बहुत ही समय तक इसने हमें कंसोलिडेशन दिखाया था। मई के महीने से शुरुआत की थी और आप देख पाएंगे यहाँ पर नवंबर तक ज़्यादा स्टॉक में हमें मूवमेंट देखने को मिली नहीं। एक ही रेंज में स्टॉक ट्रेड करा था, 1250 के लेवल से 1400 के लेवल तक जाता था और वापस हमें नीचे आता हुआ नजर आता था। लेकिन उसके बाद हमें काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिली और पिछले दो ही महीनों में स्टॉक काफ़ी ऊपर हमें जाता हुआ नजर आया है। फिलहाल स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 65.36, जो कि हमें काफी स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। हालांकि इसमें हमें पिछले दिनों में करेक्शन देखने को मिला, लेकिन सिर्फ 65 का नंबर भी काफी स्ट्रेंथ डेमोन्स्ट्रेट करता है। आरएसआई के नंबर के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 70.65, जो कि हमें ओवरबॉट कैटेगरी में दिखाई दे रहा है और पिछले काफी दिनों से हमें यहाँ पर स्टॉक आरएसआई, आरएसआई इसका ओवरबॉट कैटेगरी में ही दिखाई देता है। एमएसीडी के बारे में बात करें तो एमएसीडी में जो फिलहाल क्रॉसओवर हमें देखने को मिल जाता है, बुलिश क्रॉसओवर चलता हुआ नजर आ रहा है। पिछले काफी दिनों में हमें यहाँ पर बुलिश क्रॉसओवर चलता हुआ नजर आया है।
अगर बात करें इसके बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास ट्रेड कर रहा है। अपर बैंड का लेवल है 1636 का लेवल, मीडियन है 1542 के आसपास का लेवल। लोअर बैंड के बारे में बात करें तो वो है 1447 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। पिवट लेवल 1483 का लेवल है, सपोर्ट है 1383 का लेवल, लेकिन ये सपोर्ट कुछ ज़्यादा ही नीचे दिखाई दे रहा है। उसके पहले भी स्टॉक को कई सपोर्ट फेस करने होंगे अगर यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल जाती है। पहला पिवट Resistance बनकर आता है 1672 के आसपास का लेवल। अब चलते हैं इसके ऑल टाइम चार्ट पर, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा स्टॉक ने कैसी मूवमेंट बना कर दी है। तो आप देख पाएंगे शानदार स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं। जब भी स्टॉक में हमें करेक्शन देखने को मिलता है तो 20 मंथ्स का EMA as a strong support हमें दिखाई देता है और वापस हमें तेजी कंटिन्यू रहते हुए भी नजर आती है। लेकिन फिलहाल आप देख पाएंगे मार्केट में गिरावट थी तो 50 मंथ्स का EMA as a strong support दिखाई दिया और काफी दिनों तक तो यही 20 मंथ्स का EMA as a strong resistance दिखाई दे रहा था, लेकिन ब्रेकआउट देखने को मिला और अच्छी तेजी हमें यहाँ पर दिखाई दी थी। और फिलहाल जो 20 मंथ्स का ईएमए है वो कैलकुलेट होकर आता है 1392 के आसपास का लेवल। यहाँ पर मैं आपको वीकली चार्ट्स भी दिखाना चाहूँगा, जहाँ पर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जब ये स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ नजर आता था, जहाँ पर हमें तेजी देखने को मिली थी, तो इसके बाद 1750 के आसपास जाने के बाद स्टॉक में हमें करेक्शन देखने को मिला और स्टॉक गिरकर 1600 तक आ गया था और इस लेवल के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया था और वापस तेजी कंटिन्यू दिखाई और 1800 के आसपास अपना ऑल टाइम हाई बनाया और वापस हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। तो ये जो सपोर्ट की तरह लेवल दिखाई दिया था 1600 का लेवल, अब यही लेवल हमें as a strong resistance face करना पड़ेगा, क्योंकि टेक्निकली जो पहले एज ए सपोर्ट बना हुआ था लेकिन जो टूट गया है वो उसके बाद एज ए Resistance हमें फेस करना पड़ेगा। तो यही लेवल फिलहाल हमें Resistance की तरह फेस करना पड़ रहा है। आप देख पाएंगे फिलहाल हमें जो आज इस वीक की कैंडल भी बनती हुई नजर आती है, तेजी देखने को मिली, स्टॉक ऊपर गया लेकिन उसी लेवल पर हमें आता हुआ नजर आता है, उस लेवल पर जहां पर इसने सपोर्ट लिया था। तो इस लेवल के आसपास हमें तगड़ा Resistance फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि पिछले काफी समय से यहाँ पर हमें तेजी भी देखने को मिल रही है। ऑलरेडी स्टॉक ओवरबॉट कैटेगरी में ट्रेड करता हुआ नजर आता है, तो चांसेस हैं कि स्टॉक हमें यहाँ पर थोड़ा सा कूल ऑफ होता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि यही level as a strong support हमें पहले दिखाई दिया था। तो ऐसी सिचुएशन में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आपने ऊपर पोजीशन बनाकर रखी है, लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है कंपनी अच्छी है, आपको होल्ड करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए इसमें अच्छे रिटर्न्स आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर आपने नीचे पोजीशन बनाकर रखी है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो, तो कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो इस Resistance को आपको ध्यान में रखना चाहिए और यहाँ पर अगर ये Resistance फेस होता है और स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आता है तो आप प्रॉफिट बुकिंग करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर यहाँ पर हमें ब्रेकआउट देखने को मिल जाए, ये 1600 का जो लेवल है अगर ये हमें वॉल्यूम के साथ टूटता हुआ नजर आता है तो आप कंटिन्यू होल्डिंग भी कर सकते हैं।
अब बात करें यहाँ पर फ्रेश बाय के बारे में, तो हमने आपको कई बार स्टॉक में फ्रेश बाइंग रिकमेंड की थी, क्योंकि स्टॉक हमें कई बार कंसोलिडेट करता हुआ नजर आया था। 1250 के आसपास रिकमेंड किया था, उसके बाद इस लेवल पर भी रिकमेंड किया था, उसके बाद यहाँ पर भी रिकमेंड किया था, क्योंकि लॉकडाउन की सिचुएशन खत्म हो रही थी, अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी। तो ये बाटा के लिए बहुत ही अच्छी बात है। हमने इसमें कई बार वैल्यू बाइंग किया, उसके बाद अच्छा हमें तेजी भी देखने को मिला, अच्छा प्रॉफिट भी हो रहा है। तो अगर आपने भी इस लेवल पर बाय किया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगेगा। तो फिलहाल अगर फ्रेश बाय के बारे में बात करें तो मेरा मानना है ये बहुत ही डिसाइसिव है अभी बाटा के लिए, क्योंकि ये level as a strong resistance दिखाई दे सकता है, क्योंकि पहले तो वो सपोर्ट था ही और फिलहाल इसमें तेजी भी देखने को मिली है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग होना, थोड़ा सा कूल ऑफ होना सेंसिबल है। यहाँ पर नेचुरल बात है, थोड़ा सा स्टॉक हमें कूल ऑफ होता हुआ नजर आ सकता है। तो कौन से लेवल पर खरीदना चाहिए उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो जो पहला सपोर्ट हमें दिखाई देगा वो होगा इसका 20 डेज का मूविंग एवरेज, जो कि बनकर आता है 1534 के आसपास का लेवल। तो अगर आपको स्टॉक कहीं पर भी 1500 से करके 1550 के आसपास नजर आता है तो इस जोन में आप स्टॉक को एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं। रिलैक्सो के बारे में बात करें तो ये भी एक मिड कैप कंपनी है, मार्केट कैप 18,000 करोड़ के आसपास है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है सेवन सिक्सटी रुपीज़, जो कि हमें साढ़े तीन परसेंट ऊपर दिखाई दिया है। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो एक हफ्ते में स्टॉक दो परसेंट ऊपर है। एक महीने की बात करें तो फ्लैट रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। वन ईयर के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ट्वेंटी वन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। फाइव ईयर्स के बारे में बात करें तो शानदार रिटर्न्स है, टू जीरो फाइव परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स हमें दिखाई देते हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो eighty point six four है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 84.88 दिखाई देता है। प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में बात करें तो 14.34 का प्राइस टू बुक रेशियो दिखाई दे रहा है। सेक्टर का प्राइस टू बुक 3.48 है। डिविडेंड यील्ड 0.17% है, जबकि सेक्टर का डिविडेंड हमें 0.81% दिखाई देता है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो फाइनेंशियल ट्रेंड लगातार ऊपर जा रहा है। रेवेन्यू के बारे में बात करें तो 2017 में 1.64 थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि बढ़कर 2020 में 2.41 थाउजेंड करोड़ का हो चुका है। और अगर बात करें प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में तो यहाँ पर भी काफी अच्छी तेजी देखने को मिली है। 0.11 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट डबल होकर 2020 में 0.22 थाउजेंड करोड़ का होता हुआ नजर आता है। तो आप देख सकते हैं हम चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्च के क्रैश के समय पाँच सौ रुपये का level as a strong support दिखाई दिया, फिर अच्छी रिकवरी भी दिखाई दी थी, ऑलमोस्ट 800 के आसपास स्टॉक पहुंच ही गया था, लेकिन फिर से गिरावट दिखाई दी और वही लेवल हमें दिखाई दिए थे जो ये पहले हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता था। तो इस लेवल पर सपोर्ट लेने के बाद फिर हमें यहाँ पर कंसोलिडेशन दिखाई दिया और हमें फिलहाल अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। 760 और अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आता है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 54.99, बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुका था, हाईली ओवरसोल्ड कैटेगरी में चला गया था और अच्छा बाउंस बैक हमें यहाँ पर देखने को मिला है। आरएसआई के नंबर के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 68.38, जो कि हमें बहुत ही स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। 70 के ऊपर जाता है तो ओवरबॉट सिचुएशन दिखाई देगी। एमएसीडी के बारे में बात करें तो एमएसीडी में जो क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है, हमें यहाँ पर फिलहाल बुलिश क्रॉसओवर बनता हुआ नजर आ रहा है, जो कि दर्शा रहा है कि यहाँ पर आगे आने वाले दिनों में और भी तेजी देखने को मिल सकती है।
अगर बात करें इसके बॉलिंजर बैंड के बारे में तो बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के ऊपर निकल चुका है, साढ़े सात सौ का अपर बैंड है, लोअर बैंड है सात सौ ग्यारह रुपये का और जो मीडियन है वो है सेवन थर्टी वन रुपीज़ का। पिवट पॉइंट के बारे में बात करें तो पिवट लेवल सेवन सिक्सटीन का है, पिवट Resistance सिक्स सेवेंटी सिक्स का है और Resistance के पिवट Resistance सेवन सेवेंटी एट का है और पिवट सपोर्ट के बारे में बात करें तो वो सिक्स सेवेंटी सिक्स का है। इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में बात करें जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा स्टॉक ने कैसी मूवमेंट बना कर दिया है। तो मल्टी बैगर स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न से स्टॉक ने बना कर दिए हैं। जब भी करेक्शन देखने को मिला है तो ट्वेंटी मंथ्स का ये में एज अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई देता है और वापस हमें स्टॉक में तेजी कंटिन्यू रहती हुई भी नजर आती है। जब मार्च में क्रैश देखने को मिला तब भी यही level as a strong support हमें दिखाई दिया था और फिलहाल स्टॉक ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। और अगर इसके ट्वेंटी मंथ्स के ईएमए के बारे में बात करें तो वो फिलहाल कैलकुलेट होकर आता है सिक्स जीरो सिक्स के आसपास का लेवल। ऐसे में इन्वेस्टर्स को क्या, क्या करना चाहिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आपने ऊपर पोजीशन बना कर रखी है, अगर आप यहाँ पर प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉस में चल रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म के लिए नो डाउट बहुत ही अच्छा स्टॉक है। इसकी जो ब्रांड वैल्यू है वो बहुत ही स्ट्रांग है, इसके जो प्रोडक्ट्स है बहुत ही अफोर्डेबल दिखाई देते हैं, इसकी जो रीच है बहुत ही शानदार है। तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। और अगर आपने नीचे पोजीशन बना कर रखी है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है, कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो इस लेवल को आपको ध्यान में रखना चाहिए। सेवन सेवन एटी के आसपास का ये लेवल है जहां पर स्टॉक ने पहले बहुत ही तगड़ा Resistance फेस किया और तुरंत ही स्टॉक हमें उस लेवल से नीचे आता हुआ नजर आ रहा था। अब देख पाएंगे यहाँ पर हमें तेजी देखने को मिली थी, यहाँ पर बहुत ही भारी तेजी देखने को मिली। देखते ही देखते स्टॉक छह सौ रुपए के लेवल से आठ सौ रुपए तक जाता हुआ नजर आया था, लेकिन सेवन एटी के आस बहुत ही जोरदार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और स्टॉक देखते ही देखते उसी लेवल पर वापस भी आता हुआ नजर आया था और, और भी ज्यादा वीक हो चुका था और फाइव एटी के आसपास के लेवल्स हमें यहाँ पर देखने को मिले थे। तो इसीलिए सेवन एटी के आसपास का लेवल बहुत ही स्ट्रॉन्ग Resistance है। पिवट पॉइंट पर भी हमें ये Resistance दिखाई देता है, तो इस लेवल को आपने ध्यान में रखना चाहिए। अगर ये लेवल वॉल्यूम के साथ टूट जाता है तो आप यहाँ पर कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं, वरना प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचा जा सकता है अगर आप एक शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर हैं। फ्रेश बाइंग के बारे में बात करें तो हमने आपको स्टॉक कई बार रिकमेंड किया है फ्रेश बाइंग के लिए। जब स्टॉक हमें सिक्स हंड्रेड के नीचे आता हुआ नजर आया था तब हम यहाँ पर बाइंग की थी, उसके बाद स्टॉक में अच्छी तेजी देखने को मिली, फिर से स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आया था। तो इस लेवल के आसपास भी जब ये सिक्स टेन सिक्स ट्वेंटी के आसपास हमने आपको स्टॉक बताया था, सिक्स थर्टी एक अच्छा लेवल था, तो वहां पर भी हमने बाइंग की थी और स्टॉक फिलहाल सेवन सिक्सटी के आसपास चलता हुआ नजर आता है। तो इसे भी अगर आपने बाय किया है तो आप प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, हमें बहुत ही खुशी होती है। तो फिलहाल फ्रेश बाय के बारे में बात करें तो इसका वैल्यूएशन एक कंसर्न है, वैल्यूएशन ऑलरेडी काफी ऊपर निकल चुका है। एक मिड कैप स्टॉक के लिए एटी प्लस का पी रेशियो कोई ऑफकोर्स सस्ता तो है नहीं, सस्टेनेबल भी नहीं है, तो यहाँ पर ऑलरेडी काफी तेजी भी देखने को मिल चुकी है। तो मेरा मानना है थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर ये सेवन एटी का लेवल टूट जाता है तो उसके ऊपर इसका जो ऑल टाइम हाई है वो भी एज ए स्ट्रॉन्ग Resistance हमें दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पर बाइंग अगर आप करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल दिखाई देता है सेवन हंड्रेड का लेवल जो है काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो अगर आपको स्टॉक कहीं पर भी सेवन हंड्रेड से करके सेवन थर्टी के आसपास नजर आता है तो ये एक अच्छा लेवल हो सकता है जहां पर आप बाइंग शुरू करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.